Friends, welcome back to my channel Deep Classes, जिसमें आज हम जानेंगे कथा की लिखित परंपरा के बारे में। लेकिन हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। साथ ही साथ MHD से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है, कथा की लिखित परंपरा का विवेचन कीजिए। इसका उत्तर देखें तो कथा अत्यंत प्राचीन समय से ही मौखिक परंपरा के रूप में विद्यमान थी और इसके लिखित रूप में प्रारंभ होने के निश्चित तथा प्रमाणिक विवरण उपलब्ध न होने के बावजूद वाल्मीकि की रामायण को परंपरा के रूप में माना जा सकता है, जिसे राजा राम के दरबार में लवकुश द्वारा सुनाए जाने का उल्लेख मिलता है। इसके उपरांत महाभारत को ही संभवतः प्रथम लिखित कथा या आख्यान के रूप में जाना जाता है। महाभारत ईसा पूर्व सन 800 से 100 महाभारत का रचना काल माना जाता है। इसका प्रथम पाठ जय ईसा पूर्व 800, दूसरा पाठ भारत ईसा पूर्व 500 तथा तीसरा पाठ महाभारत ईसा पूर्व 200 से 100 में रचा गया। उग्र शर्मा सोती को पुराणों के विद्वान तथा कथावाचक के रूप में जाना जाता है। उग्र शर्मा ने महर्षि शौनक के यज्ञ सत्र में उपस्थित ब्राह्मणियों को 12 वर्षों तक यह कथा सुनाई थी और उन्होंने इसे स्वयं महर्षि वैशंपायन से सुना था। जन्मेजय के नागयज्ञ में वैशंपायन ने यह कथा श्री कृष्ण द्वैपायन व्यास द्वारा महाभारत के रूप में सुनी थी।
व्यास जी ने तब महाभारत की रचना करने, अपने शिष्यों को इसका अध्ययन करने तथा जन जन में इसे प्रसारित करने के उद्देश्य से ब्रह्मा जी से सहायता का अनुरोध किया। तो उन्होंने व्यास जी को अपना काव्य लिखवाने के लिए गणेश जी से अनुग्रह करने को कहा। उनके अनुरोध पर गणेश जी व्यास जी के पास पहुँचे और उन्होंने ग्रंथ का लेखक बना इस शर्त पर स्वीकार कर लिया कि यह ग्रंथ व्यास जी को बिना कहीं रुके लिखवाना होगा। व्यास जी ने गणेश जी की यह शर्त स्वीकार कर ली तथा उन्होंने भी अपने साथ यह शर्त लगा दी कि गणेश जी को श्लोकों का अर्थ समझकर ही उनको लिखना होगा। तब कहीं जाकर महाभारत की रचना हुई, जिसमें चतुष्टय पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का वर्णन किया गया है। और अब यह भारत के इतिहास का उज्जवल व प्रकाशित दीपक है। महाभारत की रचना यद्यपि श्रुति परंपरा के रूप में हुई थी, किंतु व्यास जी ने उसके व्यापक प्रसार हेतु गणेश जी की सहायता से इसे लिखित रूप में परिवर्तित कर दिया, जिसके उपरांत यह वाचन परंपरा के रूप में श्रोताओं को सुनाई जाने लगी। दूसरी लिखित कथा है बड्ड कथा, जिसे बृहद कथा भी कहते हैं। महाभारत के उपरांत कथा की लिखित परंपरा में बृहद कथा का स्थान आता है। यह कथा भगवान शिव द्वारा माता पार्वती को उनके अनुग्रह पर सुनाई गई थी, किंतु विभिन्न परिस्थितियों के मध्य सात लाख श्लोकों में से एक लाख श्लोक ही बच पाए। राजा सातवाहन ने इन एक लाख श्लोकों का संस्कृत में अनुवाद कराया। अतः इसके बाद इसके प्राकृत के साथ-साथ अन्य कई भाषाओं में अनुवाद हुए और ग्यारहवीं सदी में यह कथा सरित सागर के रूप में सामने आई। तो इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना कथा की लिखित परंपरा के बारे में। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम कथा की नई अवधारणा को जानेंगे। तब तक के लिए अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
Thank you for watching.